हेलो गाइज वेलकम टू मैं चैनल सो आज हम बात करेंगे जियो फोन 3 के प्राइस के बारे में और उसकी स्पेसिफिगेशन के बारे में सो गाइज वीडियो को एंड तक देखिए तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं सो गाइज त्रिलाय祁 जियो कंपनी ने अपने अपकमिंग फोन जियो फोन 3 के बारे में बताना शुरू कर दिया है जियो फोन 3 में आपको कोई मेटलिक डिजाइन देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि को इसमें पोली कारगोनेट डिजाइन दEखने को मिल सकता है Jio Phone 3 में हमें AI-based processor भी देखने को मिलेगा जो कि under 15,000 के budget वाले phones में ही हमें देखने को मिलता है Jio Phone 3 एक low budget phone होने वाला है जो कि सिर्फ 5000 तक की range में ही हमें मिल जाएगा And कुछ leaks तो ये भी बता रहे हैं कि हमें इसमें 3 variants देखने को मिल सकते हैं 2GB, 3GB and 4GB RAM variants And Jio Phone 3 में हमें gradient colors भी देखने को मिलेंगे जो कि आप Oppo R17 के साथ compare कर सकते हैं आप इस device में एक fingerprint scanner देख पाएंगे जो कि Jio Phone 3 के back side में लगा हुआ होगा Jio Phone 3 में आपको dual rear and dual front camera भी देखने को मिलेगा Jio Phone 3 में आपको 5G का support भी मिल जाएगा And कुछ rumors के हिसाब से Jio अपनी 5G services 2019 के end तक market में ले आएगा So guys Jio Phone 3 में हमें बहुत ही अच्छी performance AI based dual camera And बहुत सारे gradient colors के options देखने को मिलेंगे जो कि Jio Phone 3 को सबसे कम price वाला best android phone बना देंगे So guys यही सारी बाते थी Jio Phone 3 के बारे में I hope you enjoyed this video, thanks for watching, stay tuned for the next one and don't forget to subscribe my channel